तो गाइज़ अभी जो है बज रहे हैं दिन के दो और मैं सोच रही हूँ क्यों ना मैं मार्केट चले जाऊँ क्योंकि सिया ने मुझसे कहा था कि आज उसका जो है सांभर और इडली खाने का मन कर रहा है। तो गाइज़ यहाँ पर जो है सांभर बन के रेडी हो गया है और अब मैं बनाऊँगी इडली। और इडली के लिए जो है मैंने बैटर भिगा रखा है। सिया उठ जाओ।
Hey guys good morning vlog with Siya में आप सबका स्वागत है। आई होप आप लोग अपने घर में ठीक होंगे, मज़े में होंगे। तो गाइस आज मैं अपने ब्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ सुबह नाश्ते से। आपको पता ही है सुबह कितना ज़्यादा हैक्टिक होता है। आ, पहले हस्बैंड जाते हैं, फिर सिया को उठाना, उसके बाद उसको तैयार करना, देन उसके बाद पूरे घर का जो है सफाई वगैरह करना। तो ये आज जो है मैंने उसके लिए बनाया था ब्रेकफास्ट में चीले और वो स्कूल चली गई है। उधर यहाँ पर मैं पूरे घर को क्लीन वगैरह कर रही हूँ और धीरे धीरे जितना भी सिया जो है सामान वगैरह बिखर के चली जाती है। सो मैं सारे घर को सेट कर रही हूँ और ज़्यादा घर मेरा गंदा होता नहीं है क्योंकि सिया थोड़ी बड़ी है तो घर को ज़्यादा गंदा करती नहीं है। बस यह है कि थोड़ा बहुत इधर उधर सामान फैला देती है। मैं अपना डेली रूटीन वाला जो भी सारा काम होता है वो करती हूँ और आजकल मेरा काम रोज़ लेट होता है क्योंकि सिया का जो स्कूल का टाइमिंग है वो दस बजे का हो गया है। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही है और टेम्परेचर मतलब बहुत ज़्यादा डाउन चला गया है, तो इसलिए स्कूल का जो टाइमिंग है वो लेट हो गया है। जो बड़ी क्लासेस हैं और छोटी क्लासेस के बच्चों की जो है छुट्टियाँ पड़ी हुई हैं। सो सिया जो है बड़ी क्लास में तो इसलिए उसकी जो है छुट्टी नहीं है, तो वो स्कूल जाती है। तो उसके बाद जो है मैं सारा काम करती हूँ उसके जाने के बाद ही, क्योंकि आजकल सब काम जो है लेट लेट होता है। तो यहाँ मेरा जो है किचन भी है फैला हुआ थोड़ा बहुत और मैंने अभी रात के बर्तन भी नहीं लगाए हैं। और यहाँ पर जितने भी मैट्स वगैरह होते हैं ना, मैं सब झाड़ झाड़ के ना बाहर रख देती हूँ कि थोड़ा हवा लग जाएगी और मतलब अच्छा रहेगा। और थोड़ी बहुत जो चीज़ें होती हैं उन सबको अरेंज करना और कपड़े मैं जो है सुबह ही धो देती हूँ, दो चार कपड़े जो भी होते हैं, क्योंकि पानी आता है गर्म पानी तो मैं उसमें धो देती हूँ, क्योंकि मेरे लिए भी थोड़ा इजी रहता है। ठंडे पानी में तो हाथ डालने का बिल्कुल भी मन नहीं करता और बहुत ज़्यादा ठंडा लगता है, तो इसलिए मैं कपड़े जो है हाथ से धो के डाल देती हूँ और उसको नल पे निकाल देती हूँ, जिससे कि ना उनका एक्स्ट्रा पानी जो है वो सूख जाता है।
और जब बहुत ज़्यादा कपड़े होते हैं तो तभी मैं मशीन लगाती हूँ। तो आज मेरा काम जो है काफ़ी हद तक निपट गया था, बस मेरे को झाड़ू लगाना था तो मैंने सोचा क्यों ना ये कबर्ड साफ़ कर दिया जाए। इस कबर्ड में मतलब इतना कबाड़ भरा हुआ था और ये जो एक्स्ट्रा मतलब बर्तन होते हैं ना, किचन तो हमारा ज़्यादा बड़ा है नहीं, सो इसलिए जो मैं किचन के जो एक्स्ट्रा बर्तन होते हैं ना वो यहाँ पर संभाल देती हूँ कि जैसे कभी ज़रूरत पड़ती है तो मतलब निकालने में तो मेरे को ईजी रहता है। लेकिन इसमें और भी एक्स्ट्रा कबाड़ पड़ा हुआ था तो मैंने सोचा क्यों ना एक बार इसको अच्छे से सफाई वगैरह कर दूँ। तो मैंने कहा इसको झाड़ू से मैंने अच्छे से झाड़ लिया था। और जो है मतलब अगर कोई भी चीज़ अगर हमारी घर में ऐसे फैली रहती है ना और मतलब बहुत बेकार सा लगता है, तो इसलिए यह है कि साथ के साथ मैं मतलब महीने में एक बार ही कबड़ वबड़ को जो है सफाई करती रहती हूँ। और इधर मेरा जो है घर का काम हो ही गया है, बस मोस्टली सिर्फ झाड़ू झाड़ू पोछा रह गया था और किचन का रह गया था, तो झाड़ू मैं लगा दिया था। झाड़ू क्योंकि ऐसा होता है कि झाड़ू लगाने का तभी फ़ायदा होता है जब सब लोग बाहर चले जाएं, अदरवाइज़ नहीं तो वो फिर वही गंदा दोबारा से होता ही रहता है। तो यहाँ पर मेरा जो है सुबह सुबह झाड़ू हो गया था और उसके बाद मैं अपना झाड़ू लगाने के बाद ये देखिए मैंने कितना सारा कूड़ा निकाला है, जबकि मैंने सुबह ही कूड़ा फेंका था। लेकिन घर के अंदर जब हम सफाई करते हैं ना कबर्ड वगैरह में तो बहुत कबाड़ निकल जाता है। और मैं जो है यहाँ पर किचन में भी साथ के साथ ही बर्तन वगैरह वॉश करके रख रही हूँ, साथ ही लगाऊंगी बर्तन। और जिसमें मैं सैनिटाइज़र भर के रखती हूँ उसको भी मैं वॉश कर रही थी आज, क्योंकि मैं ना किचन में भी एक सैनिटाइज़र रखती हूँ, क्योंकि बार बार मुझे हाथ धोना धोने की आदत है। सो इसलिए मैं क्या करती हूँ इसमें ना मतलब किचन में भी एक सैनिटाइज़र रख लेती हूँ, हैंड सैनिटाइज़र मतलब इसमें वॉश करने के लिए तो सही रहता है। सो यहाँ देखिए मैंने जो है किचन वगैरह क्लीन कर लिया है और घर पूरा झाड़ू पोछा करके सफाई वगैरह कर ली है। देख रहे होंगे कि आप घर कितना क्लीन लग रहा है। और गाइस इसके बाद ना मेरा काम जो है ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे हो जाता है। उसके बाद मैं अपना नहा धो के अपना मैं दोबारा से बेड के अंदर बैठ जाती हूँ, क्योंकि धूप इतनी बाहर इतनी अच्छी आ नहीं रही है और क्योंकि मुझे अपनी वीडियो की एडिटिंग भी करनी होती है। तो गाइज़ आप लोग सोचते होंगे मैं अपनी वीडियो रोज़ डालती हूँ तो मैं अपनी वीडियो की एडिटिंग कब करती हूँ, तो मेरा जो एडिटिंग करने का टाइम होता है वो ग्यारह बजे से होता है। मैं हमेशा जो है मतलब दस साढ़े दस बजे तक अपना घर का काम निपटा लेती हूँ और उसके बाद मैं अपना ग्यारह बजे से जो है अपना एडिटिंग करने में लग जाती हूँ, क्योंकि एडिटिंग करने में भी मुझे दो से ढाई घंटा लगता है वीडियो बनाने में।
घर में वेजिटेबल्स है नहीं तो मैं अभी जा रही हूँ मार्केट वेजिटेबल्स लेने के लिए और उसके बाद मैं उसके लिए बनाऊंगी आज सांभर और इडली। तो आप लोग ब्लॉग में बने रहना। तो गाइज़ अभी जो है बज रहे हैं दिन के दो और मैं सोच रही हूँ क्यों ना मैं मार्केट चले जाऊँ, क्योंकि सिया ने मुझसे कहा था कि आज उसका जो है सांभर और इडली खाने का मन कर रहा है। सो गाइज़ मैं घर से बाहर निकली हूँ और धूप जो है बहुत अच्छी आ रही है बाहर, देख सकते हैं। सो गाइज़ मैं मार्केट से आ गई हूँ और मार्केट से जो है मैं सामान वगैरह लेके आ गई और वेजिटेबल्स भी हैं इसमें और कुछ ग्रॉसरी का सामान है।
तो फ्रेंड्स मैं वापस से किचन में आ गई हूँ। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हाउस वाइफ्स को तो घर के काम ही ख़त्म नहीं होते हैं और साथ में मुझे अपना मतलब वीडियो का भी काम करना होता है तो मैं दोनों चीज़ों को आ, मतलब हैंडल करती हूँ। तो अभी जो है मैं वेजिटेबल्स वगैरह काट रही थी और उसको मैं क्या कर रही हूँ सारों को वॉश कर रही हूँ क्योंकि मैंने छन्नी में धो दिया था तो ईजी रहता है। तो मैं जो सांभर बना रही हूँ थोड़ा ईजी तरीके से बना रही हूँ। सारी वेजिटेबल्स मैंने जो है कुकर के अंदर डाल दी हैं और उसमें जो है मैंने अरहर की दाल होती है भिगो के रखी थी एक घंटे पहले तो उसको मैंने इसमें डाल दिया और हल्दी डाल के जो है मैं इसको बॉईल कर लूँगी और इससे जो है ना बहुत ही जल्दी मतलब इजीली बन जाता है। वैसे मैंने जो है अपने पूजा किचन वाले चैनल में भी इसकी रेसिपी डाली है, सो आप उसमें भी जाकर देख सकते हैं कि मैंने कैसे मैं सांभर इडली बनाती हूँ। और इधर मैं सिया के लिए गर्म पानी कर रही हूँ, वो ट्यूशन से आई है तो उसको जो है गर्म पानी पीना है। और यहाँ मैंने जो है सांभर का तड़का जो है तैयार कर रही हूँ।
तो गाइज़ यहाँ पर जो है सांभर बन के रेडी हो गया है और अब मैं बनाऊँगी इडली। और इडली के लिए जो है मैंने बैटर भिगा रखा है। सो गाइज़ इसमें जो है मैंने इडली बना के रख दी है। अभी डैडी आए नहीं है सिया के, आज लेट हो गए हैं। तो अभी सिया को मैं दे रही हूँ डिनर। सिया, इडली कैसे बनी है?
हाँ?
इडली कैसे बनी है? ऐसे क्या होता है? <laughs> मतलब ऐसे का क्या मतलब है? अच्छी बनी है, बुरी बनी है?
अच्छी अच्छी हो रही है।
हैं? अच्छी हो रही है?
हम्म।
तो गाइस सिया का जो है इडली खाने का मन था, सो आज मैंने उसके लिए इडली सांभर बनाया है और थोड़े से मैंने उसको राइस भी दिए हैं। और देखिए कितनी बिज़ी है फ़ोन में। सो गाइज़ आज जो है ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है और अभी टाइम जो हो रहा है पौने आठ बज रहे हैं और अभी सिया के डैडी आए नहीं है, थोड़ा लेट हो गए, आज थोड़ा लेट आएँगे। और सिया को मैंने दे दिया है डिनर करने के लिए जल्दी क्योंकि उसको भूख लग रही थी और हम लोग तब डिनर करेंगे जब सिया के डैडी आ जाएँगे। और आज मैंने बनाया था जैसे कि सांभर और इडली बनाई थी और सिया को जो है बहुत पसंद आई। और अभी देखते हैं सिया के डैडी को पसंद आती नहीं आती। वैसे सिया के डैडी को ज़्यादा इतना ये साउथ इंडियन फ़ूड पसंद नहीं है, सिया को थोड़ा अच्छा लगता है तो मैंने उसके लिए बनाया था। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, कमेंट करके बताएँ कि मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं और प्लीज़ मेरी वीडियो को ना पूरा देखा करिए, आधा अधूरा मत देखा करिए। तो गाइस मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, tata, good night.